Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे बहुत ही अमेजिंग सूजी के गोलगप्पे। देखिए कितने शानदार ये लग रहे, एकदम फुले फुले हैं। यकीन मानिएगा मैंने एक केजी सूजी के गोलगप्पे बनाए हैं और एक भी ऐसा नहीं था जो फूला ना हो। दिखने से आपको अंदाज़ा लग ही रहा होगा कि कितने क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। और ना इनमें सोडा डाला है ना ही बेकिंग पाउडर। बहुत ही सरल रेसिपी है, बहुत ही आसानी से आप इन्हें बना भी सकते हैं। एक बार बनाकर महीनों तक स्टोर भी आप इन्हें कर सकते हैं। तो अगर बार बार बनाने के बाद भी आपके गोलगप्पे पूरी जैसे सॉफ्ट हो जाते हैं तो आज मैं सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी कि ऐसा क्यों होता है, आपको फ्लेम किस तरीके से रखना है, सूजी का डो जो है वो कैसे लगाना है, सूजी के डो में तेल कितना डालना है, पानी की मात्रा कैसी होनी चाहिए, सब मैं बताने वाली हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहिए और पसंद आई तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, सूजी के गोलगप्पे बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट गोलगप्पे बनकर तैयार होंगे, गड़बड़ तो बिल्कुल नहीं होगी। तो सबसे पहले लिया है मैंने आधा किलो सूजी। सूजी कौन सी लेनी है, बारीक या मोटी? तो फ्रेंड्स, गोलगप्पे बनाने के लिए बारीक सूजी का इस्तेमाल किया जाता है। मार्केट में रवा के नाम से आपको मिल जाएगा। इनकेस मिलता नहीं है तो आप अपने घर में नॉर्मल जो सूजी है उसको ग्राइंडर में डालकर पीस लीजिए, लेकिन बिल्कुल आटे जैसा नहीं बनाना, हल्का सा दाना उसमें होना चाहिए। उसके बाद रिफाइंड ऑयल, तेल अच्छे से गर्म करें। इसमें सरसों का तेल नहीं जाएगा, रिफाइंड ऑयल ही डालेंगे। और तेल को ना अच्छा खासा गर्म करेंगे और आधा किलो सूजी में सौ एम एल, हंड्रेड एम एल तेल हमें डालना है। तो तेल डालने के बाद किसी चम्मच की मदद से सूजी में अच्छे से मिला दें, फिर हाथों की मदद से इसको मिक्स करें। बिल्कुल गीली सी आपको ये सूजी लगने लगेगी। जब आप इसे हाथ में उठाकर मुट्ठी बंद करेंगे ना तो एक शेप ये पकड़ लेगी। एक शेप ये होल्ड करना अनिवार्य है इसका। तो जब आपको लगे कि शेप ये होल्ड कर रही है तब एक कप लेना है आपको गर्म पानी। पानी गुनगुना नहीं, थोड़ा गर्म हमें लेना है और थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। आधा किलो सूजी में एक कप पानी लग जाएगा। तो सारा पानी आप एक साथ भी डाल सकते हैं, थोड़ा थोड़ा भी डाल सकते हैं। कई बार थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा पानी भी लग सकता है, आपकी सूजी की क्वालिटी कैसी है उस पर डिपेंड करता है। तो पानी मैंने एक कप इसमें डाला और अच्छे से इसका डो बना लिया। तो डो को जो है अच्छे से गूँथना है आपको, जैसे हम गेहूँ का आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे डो को लगाइए, चिकना कीजिए। डो एकदम स्मूथ चिकना होना चाहिए। इसमें ना थोड़ा जैसे रफ़ डो हमारा बनता है कई बार, जैसे हम गेहूं का आटा लगाते हैं इनिशियली थोड़ा सा खुरदुरा सा रहता है, ऐसा ये भी डो रहेगा। तो इसे ऐसा नहीं रखना, थोड़ा चिकना बनाना है। चिकना बनाने के बाद पाँच मिनट के लिए गीले कपड़े से ढक के रखें और उसके बाद वापस से इसे एक से दो बार और चिकना करें। तो बिल्कुल स्मूथ सा ये हमारा डो होना चाहिए, तभी गोलगप्पे परफेक्ट बनेंगे, क्रिस्पी बनेंगे। और अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने उस डो में से ये पोर्शन निकाला है। तो हमने जो आधा किलो सूजी में हंड्रेड एम एल तेल डाला है गरम करके, उससे हमारे गोलगप्पे क्रिस्पी बनेंगे और महीनों तक स्टोर आप उन्हें कर सकते हैं, क्योंकि तेल अच्छे से डाला है, गरम करके डाला है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, गारंटीड। तो मैंने थोड़ा सा पोर्शन उसमें से निकाला है डो में से, बाकी जो डो है उसको हम कवर करके रखेंगे, ढक के रखेंगे।
बिल्कुल भी ऐसे नहीं रखना है, खुला नहीं रखना है, ढक के ही रखना है, वह भी गीले कपड़े से। तो मैं मेज़रमेंट के लिए आपको बता रही हूँ, वन टीस्पून जो होता है ना, उसके नाप की हमें बॉल्स बनाने हैं। तो सारे बॉल्स वन टीस्पून के नाप के बनाइए, या फिर छोटे वाला जो कंचा होता है ना, जिससे बच्चे खेलते हैं, वह सबसे परफेक्ट होता है। बस उसी के साइज़ के आपको बॉल बनाने हैं। तो एक बार में दस से बारह बॉल बना लें और बाकी का जो डो है उसे ढक के रखें। और उससे पहले कढ़ाई गैस के ऊपर रखें, अच्छे से तेल गर्म करने के लिए रखना है आपको। तो ये प्रोसेस पहले करना है कि गैस के ऊपर कढ़ाई रख दें, अच्छा खासा तेल डालकर, थोड़ा तेल नहीं डालना है, अच्छा खासा तेल डालना है। और देखिए बिल्कुल ऐसे बेलना है, बेलते हुए तेल नहीं लगाना, पानी नहीं लगाना, सूखा आटा नहीं लगाना। और देखिए बेलन के कौन से पार्ट से मैं बेल रही हूँ, ये देखिए बिल्कुल ऐसा आपको बेलना है। बेलन को सेंटर में से नहीं बेलना है इसे, ये देखिए साइड में से बेलिए इसको। तो एक बार आगे की तरफ और एक बार पीछे की तरफ बेलन आपको लगाना है। और ये तेल मैंने हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए रखा है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि गोलगप्पे बनाने के लिए जो तेल है उसे अच्छा खासा गर्म होना चाहिए। अगर आप ठंडे तेल में गोलगप्पे डालेंगे, चपटे पड़ेंगे, फूलेंगे तो बिल्कुल भी नहीं। एक एक गोलगप्पा बेलते जाइए, डालते जाइए। इसकी ट्रिक यही है कि आप एक एक गोलगप्पा बेलेंगे, डालेंगे, तभी ये फूलेंगे। एक साथ गोलगप्पे बेल के बिल्कुल ना रखें, नहीं तो बिल्कुल नहीं फूलेंगे। आटे के गोलगप्पे में एक साथ बेल के रखने का प्रोसेस फॉलो किया जाता है, लेकिन ये सूजी के हैं, ये साथ साथ मैं बेल रही हूँ, डाल रही हूँ और आप देख सकते हैं किस तरीके से अपने आप ऊपर आ रहे हैं। फ्लेम बिल्कुल हाई है। अब यहाँ पर फ्लेम कम या ज़्यादा बिल्कुल ना करें, हाई ही रखें। एक एक गोलगप्पा जब आप इसमें डालेंगे ना तो ऑटोमेटिक ही आपका जो टेम्परेचर है ना तेल का, वो कम हो जाएगा। तो आपको गैस की फ्लेम कम करने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर तेल ठंडा हुआ तो गोलगप्पे फूलेंगे ही नहीं। और आप अंदाज देखिए कितने शानदार बन रहे हैं ना ये, कितने बढ़िया बन रहे हैं। गैस की फ्लेम मैंने दिखा दी आपको कि हाई है, तो यहीं पर गलती होती है कि फ्लेम कैसी रखनी है। तो गलती से भी फ्लेम को छेड़े नहीं आप, हाई फ्लेम पर ही एक एक करके गोलगप्पे डालें और उतने ही डालें जितने की कढ़ाई में कैपेसिटी है इन्हें झेलने की। तो अगर एक बार कढ़ाई में लगता है कि बारह से पंद्रह आएंगे तो उतने ही डालें, दो दो करके बिल्कुल ना सेकें, नहीं तो फिर क्या होगा ना, ये कच्चे रह जाएंगे और सॉफ्ट हो जाएंगे। तो बिल्कुल ऐसे जितनी मात्रा है आपके तेल की उस हिसाब से इसमें डालें गोलगप्पे। और बिल्कुल ऐसे देखिए जैसे मैं चम्मच लगा रही हूँ, ऐसे ही लगाना है, तभी ये दोनों तरफ से सिकेंगे। देखिए अगर आपको लग रहा है कि कोई गोलगप्पा सिक नहीं रहा है तो इस तरीके से उसके ऊपर गरम-गरम तेल डालिए। तो बिल्कुल यही प्रोसेस फॉलो करिए। और उसके बाद इन्हें इस तरीके से निकालेंगे और एक छलनी में रखेंगे। छलनी के नीचे थाली ज़रूर रखें क्योंकि इसमें तेल होता है वो नीचे जाएगा। और ये देखिए मैंने कितने सारे बना भी लिए हैं और सारे कितने बढ़िया बने हैं। तो गोलगप्पे बनाते हुए बस आपको यही ध्यान रखना है कि एक एक गोलगप्पा बेलना है, कढ़ाई में डालते जाना है, एक साथ सारे बिल्कुल ना बेलें। शुरू से लेके आखिर तक फ्लेम हाई ही रखें। आप देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, एकदम फुले फुले बन रहे हैं ना, कोई भी ऐसा नहीं है कि फूला ना हो। और ये देखिए गैस की फ्लेम बिल्कुल हाई है और जितनी भी मेरी कढ़ाई में जगह है उतने ही मैंने डाले हैं। और चम्मच देखिए मैं कैसे चला रही हूँ। जब आप चम्मच बिल्कुल ऐसे चलाएंगे ना तो चारों तरफ से अच्छे से सिकेंगे, सुपर क्रिस्पी होंगे। और हाई फ्लेम पर इन्हें बनाने से ही ये क्रिस्पी बनेंगे। अगर आप ये सोच रहे हैं ना कि फ्लेम लो करेंगे तो ही क्रिस्पी बनेंगे, नहीं, तब ये फ्लैट हो जाएंगे, चपटे हो जाएंगे, फूलेंगे तो बिल्कुल भी नहीं। आप ये देखिए मेरी कढ़ाई में सारे फूले हुए हैं। इन छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है कि कढ़ाई में गोलगप्पा एक एक बेलते जाइए और इसमें डालते जाइए। उसके बाद स्पैचुला से किसी फ्लैट चम्मच से इन्हें इस तरीके से आपको हिलाना है और जब ये एकदम ब्राउन हो जाएं, बिल्कुल ऐसा जैसे आप देख रहे हैं, तब आप इन्हें बाहर निकालें। ये क्या होता है ना, इसमें हमने तेल अच्छी खासी मात्रा में डाला है जिसकी वजह से बहुत क्रिस्पी बनते हैं और महीनों चलते भी हैं। तो ऐसे इन्हें बाहर निकालें। तो गोलगप्पे मेरे बहुत ही शानदार बने हैं, ना बेकिंग सोडा है इसमें, ना पाउडर है, कुछ ना डालें, बस यही प्रोसेस फॉलो करिएगा। बनाने के बाद किसी छलनी में रखें, एक्स्ट्रा तेल इनका जो है ना वो दूसरी थाली में निकल जाएगा। और ये देखिए ये ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ, मैंने एक के जी सूजी के बनाए हैं, 140 बने हैं, 140। बहुत ही शानदार, बहुत ही क्रिस्पी। इन्हें बनाने के बाद किसी बड़ी सी थाली में भर के किचन में ठंडा होने के लिए छोड़ दें आप, लगभग एक से दो घंटा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गोलगप्पे बनाकर साइड में रखे हैं ठंडा होने के लिए। तो जैसे जैसे ठंडे होते रहेंगे बहुत क्रिस्पी हो जाएंगे। अगर आपको लग रहा है कि क्रिस्पीनेस हो गई है तो इन्हें टाइम दीजिए, थोड़ा टाइम लगता है, एक दो घंटा लगता है इन्हें क्रिस्पी होने में। आप देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, है ना, बिल्कुल ऐसा जैसे बाज़ार से लाया हो। तो अगर आपको ये लगता है कि आप गोलगप्पे नहीं बना सकते तो ऐसा नहीं है, हर कोई इन्हें बहुत आसानी से बना सकता है। बस इन्हीं छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें। ये देखिए कितना क्रिस्पी है। बस सूजी का जो डो है उसे बनाने के लिए गर्म तेल का यूज़ करें और गर्म पानी का। गर्म पानी और गर्म तेल से डो बनाने से क्या होता है ना कि क्रिस्पीनेस बहुत आती है सूजी के गोलगप्पों में, और यही रीज़न होता है कि क्रिस्पी बनते हैं और फुले फुले बनते हैं। और बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ नहीं डालना है आपको, सिंपल सिर्फ सूजी से ही बनाना है, नमक वगैरह कुछ ना डालें। तो अगर आपको भी मेरी तरह गोलगप्पे खाना बहुत पसंद है तो आप इन्हें बनाकर बिल्कुल ठंडा करके किसी भी एयरटाइट डब्बे में भर के महीनों स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते। तो ये देखिए फ्रेंड्स 140 गोलगप्पे, और कोई भी गोलगप्पा आपको ऐसा नहीं लग रहा होगा कि जो फूला ना हो, और लुक से तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना कि जैसे बाज़ार से हम इन्हें लाए हैं। और रेसिपी कितनी सरल है आपने देखा ये, तो बिल्कुल ऐसे आप इन्हें बनाना। तो देखिए फ्रेंड्स, गोलगप्पे बनाते हुए एक तो आपको बारीक सूजी का इस्तेमाल करना है, डो बनाने के लिए आपको गर्म तेल का इस्तेमाल करना है, गर्म पानी का यूज़ करना है। उसके बाद बिल्कुल हाई फ्लेम पर आपको इन्हें फ्राई करना है, और जैसे मैंने बताया है बिल्कुल ऐसे बेलते जाइए, फ्राई करते जाइए। उसके बाद आपको ऐसा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। Thank you.
गोलगप्पों को फ्राई करते हुए बिल्कुल ऐसी कढ़ाई का यूज़ करना है। डीप कढ़ाई जो होती है वही यूज़ करिएगा, फ्लैट कढ़ाई नहीं चाहिए हमें फ्राई करने के लिए। और तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। अगर रेसिपी पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
आज हम बाज़ार से भी बढ़िया गोलगप्पे का दो तरीके का चटपटा और मीठा पानी बनाने वाले हैं। रेसिपी बहुत ही सरल है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे गोलगप्पे का पानी। आपने देखा होगा कि गोलगप्पे के साथ हमें दो तरीके का पानी सर्व किया जाता है।
गोलगप्पों के साथ दो तरीके का पानी सर्व किया जाता है, लाल पानी जो कि मीठा होता है और एक होता है हरा पानी जो कि खट्टा होता है। तो बस आज हम यही बनाने वाले हैं। तो आज हम बिल्कुल बाज़ार जैसे गोलगप्पे का पानी बनाने वाले हैं जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार है और अगर आपके गोलगप्पे का पानी अच्छा है तो आपके गोलगप्पे बहुत शानदार बनेंगे। तो बस पूरी रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा और एक बार अपने घर में ये गोलगप्पे का पानी ज़रूर बना कर देखना, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। गोलगप्पे का पानी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक टेबल स्पून जीरा। घर में जो खाना खाने वाली चम्मच होती है वह दो चम्मच ले लीजिए और इसको तवे पर डालकर लो फ्लेम पर आपको भूनना है। तो सबसे पहला काम यही करना है कि जो जीरा है उसे भुना हुआ हमें इस्तेमाल करना है गोलगप्पे का पानी बनाने के लिए। ये जो जीरा है ये दोनों ही तरीके के पानी में जाएगा, इसलिए मैंने वन टेबल स्पून रखा है। पानी की क्वांटिटी मैं हाफ हाफ लीटर बना रही हूँ, उस हिसाब से मैंने एक टेबल स्पून लिया है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में पानी बनाना चाहते हैं तो इसकी जो जीरे की क्वांटिटी है वो बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर जीरे को लो फ्लेम पर भून रही हूँ मैं, आप देख सकते हैं जीरे का कलर चेंज होना शुरू हो गया है, बड़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है। और जब जीरा गर्म हो, जैसे भुन जाएगा जीरा, कलर चेंज कर लेगा। और जब ये गर्म है उसी टाइम पर आपको इसे कोर्सली कूटना है। आप ग्राइंडर में भी इसे पीस सकते हैं या फिर किसी इमाम दस्ते में भी इस तरीके से कूट सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने फाइन पाउडर नहीं बनाया है। और ये है 10 से 15 काली मिर्ची के दाने, इनको भी लो फ्लेम पर भूनना है आपको। काली मिर्ची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है गोलगप्पे के पानी में। और ये है एक टेबल स्पून सौंफ। सौंफ को भी हमें स्लो फ्लेम पर भूनना है। तो ये जो तीनों मसाले हैं इन्हें लो फ्लेम पर भूनना है और कोर्सली कूटना है। तो सौंफ और काली मिर्ची को एक साथ हम दोनों को कोर्सली कूट लेंगे। आप देख सकते हैं फाइन पाउडर नहीं बनाया है। पहले हम बनाएंगे गोलगप्पे का तीखा पानी, यानी कि हरे वाला पानी, जिसके लिए मैंने एक से डेढ़ इंच अदरक के टुकड़े को टुकड़ों में कट कर लिया है और दो से तीन हरी मिर्ची मैंने ली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से तीखा घटा बढ़ा सकते हैं। 25 ग्राम पुदीना है, 50 ग्राम हरा धनिया है। जितनी मात्रा में आप हरा धनिया लेते हैं उसका आधा आपको पुदीना लेना है। इन्हें मिक्सी के जार में डालकर थोड़े से पानी के साथ एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है आपको, बिल्कुल फाइन पीसना है इसे। तो यहाँ पर ये जो मसाला है मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है थोड़े से पानी के साथ। आप इसे ज़्यादा पानी के साथ मत पीसिएगा, नहीं तो पीसेगा नहीं। थोड़ा सा ही पानी डालकर चटनी जैसा बना लेना इसे और उसके बाद हम इसे छानेंगे। तो मैं पर्सनली इसे छानना प्रेफर करती हूँ क्योंकि मुझे पानी में धनिया पुदीने के पत्ते या रेशे पसंद नहीं है। अगर आपको पसंद है तो आप इसे बिना छाने इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो मसाला आप इसमें देख रहे हैं इस पर थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और अच्छे से इसे छान लीजिए क्योंकि इसमें बहुत सारे फ्लेवर्स हैं। तो सारा मसाला अच्छे से छानना है आपको। दो बार ऐसा करना है, आधा आधा ग्लास पानी लेकर इस मसाले के ऊपर पोर करना है और अच्छे से इसको स्ट्रेन करना है, बिल्कुल ऐसे।
तो जब ये बिल्कुल ऐसा लगने लगे आपको कि अब इसमें मसाला नहीं है, तब आप इसे डिस्कार्ड कर दीजिए। देखो बिल्कुल ऐसे, अब इसमें कोई मसाला, कोई फ्लेवर नहीं है, तो अभी मैं इसको डिस्कार्ड कर दूँगी। और इस मसाले को ना आप चने और आलू में मिलाकर इसके लिए गोलगप्पों के लिए मसाला बना सकते हैं। यह है इमली का पानी, मैंने थोड़ी सी इमली को पानी में भिगो के रखा था जिसका पानी डाला है। अब ये घर का चाट मसाला जो मैं इसमें डाल रही हूँ, डेढ़ टीस्पून मैंने इसमें डाला है, one and half teaspoon chaat masala. Half litre के हिसाब से मैं आपको मेजरमेंट दे रही हूँ। वन टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर है, बहुत अच्छा लगता है गोलगप्पे के खट्टे पानी में मिर्ची। और वन टीस्पून मैंने इसमें डाला है काला नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से काला नमक इसमें ऐड कीजिए। और ये वो जीरा है जो हमने भून कर तैयार किया है, ये मैंने डाला है इसमें almost one and half teaspoon. और ये सौंफ और काली मिर्ची का पाउडर है, ये भी हम इसमें वन एंड हाफ टी स्पून डालेंगे। हाफ लीटर पानी के हिसाब से मेज़रमेंट मैं आपको दे रही हूँ। आप जितनी क्वांटिटी में पानी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से मसाले घटा बढ़ा सकते हैं। सबसे बढ़िया बात यह है घर में पानी बनाने की कि आप अपने हिसाब से टेस्ट इसमें इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। आपको खट्टा ज़्यादा पसंद है तो इमली का पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, और अगर आपको इसमें स्पाइसीनेस कम लगती है या ज़्यादा करनी है तो उस हिसाब से मिर्ची घटा बढ़ा सकते हैं। तो पानी बनकर तैयार है, यहाँ पर इसे टेस्ट कर लीजिए, अगर कुछ कम ज़्यादा लगता है तो ऐड कर सकते हैं आप। उसके बाद बूंदी डाल दीजिए और इसको फ्रिज में रखिए थोड़ी देर, और ठंडा ठंडा खट्टा और हरा पानी आपका बनकर तैयार है। बाज़ार से बहुत ही बढ़िया और बनाने में बहुत ही सरल। तो कैसा लगा आपको एक बार ज़रूर बताना। अब हम बनाएंगे इमली का मीठा पानी यानी कि लाल वाला पानी, जिसके लिए मैंने 50 ग्राम्स इमली को पानी में भिगो के रखा था। इसको मैंने छान लिया अच्छे से और यह है इमली का खट्टा पानी। तो हम इस पानी को एक बर्तन में डालेंगे बिल्कुल ऐसे। अब मैंने 100 ग्राम गुड़ लिया था। इस पानी के लिए आपको गुड़ इस्तेमाल करना है, चीनी इस्तेमाल नहीं करनी है। गुड़ के साथ ये बहुत टेस्टी बनता है। गुड़ को मैंने पानी में भिगो के रखा था, तो 50 ग्राम इमली के हिसाब से 100 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। आप अपने हिसाब से मीठा घटा बढ़ा सकते हैं। दोनों चीज़ों को मैंने भिगो के इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो सिर्फ इमली का पानी भिगो कर तैयार कर सकते हैं। आप साबुत गुड़ के टुकड़े भी यहाँ पर इस टाइम पर इस पानी में डालकर उबाल सकते हैं। टोटली ऑप्शनल है पानी बनाना, भीगा हुआ पानी जैसे मैंने गुड़ का बनाया, ये टोटली ऑप्शनल है। तो इस पानी को अच्छे से पकाना है, एक उबाल लगाना है। तो हमारा जो गुड़ का पानी है हमें उसे एक उबाल लगाना है अच्छे से। बेसिकली गुड़ मेल्ट होने तक पकाना है। अगर आप साबुत गुड़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो जब तक आपका गुड़ मेल्ट नहीं होता तब तक उसे पकाइए। इसलिए मैंने पहले ही भिगो के गुड़ को इस्तेमाल किया है ताकि जल्दी से उबल जाए। अब हमने इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र किया है। अब हम इसमें डालेंगे सबसे पहले टेस्ट के हिसाब से काला नमक, और इसमें डालेंगे हम वन टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा चाट मसाला और सेम वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, और यह है वही भुना हुआ जीरा जो कि हम वन टीस्पून ही डालेंगे। इस पानी की क्वांटिटी भी हाफ लीटर है, तो मैं हाफ लीटर के हिसाब से आपको मेज़रमेंट दे रही हूँ। और यह सौंफ का पाउडर जो हमने सौंफ और काली मिर्ची बनाई थी ना, उसका पाउडर है वन टीस्पून। और वन फोर्थ टी स्पून मैंने इसमें लिया है ड्राई जिंजर पाउडर, जिसे सौंठ का पाउडर भी कहते हैं। यह डालना अनिवार्य है, बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते आप इसे, नहीं तो आपका पानी अच्छा नहीं बनेगा।
उसके बाद रेगुलर नमक भी मैंने इसमें थोड़ा डाला है, तो आप यहाँ पर टेस्ट कर लें। अगर आपको नमक कम लगता है तो आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा पानी मैंने इसमें डाला है और बूंदी डाल दी है। और ये हो गया है लाल वाला पानी और जो मीठा पानी होता है तैयार। बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर से भरा हुआ, बहुत ही शानदार, इतना बढ़िया पानी ये बनकर तैयार हुआ है। आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं, बहुत टेस्टी है ये और साथ साथ बहुत हेल्दी भी है क्योंकि इसमें मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से हमने डाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा दोनों तरीके का खट्टा मीठा पानी बनकर तैयार है। आप इसके साथ जब गोलगप्पे खाएंगे तो आपको बहुत पसंद ये पानी आएगा। सबसे बढ़िया बात यह है कि आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें मसालों की मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं। बाज़ार में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता कि आपको खट्टा चाहिए तो वो उस हिसाब से बना के देगा या मीठा चाहिए तो ऐसे बना के देगा। आप अपने घर में अपने हिसाब से मसाले कम ज़्यादा करके अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ये पानी बना सकते हैं। बनाने का प्रोसेस सेम रहेगा। मसालों की मात्रा हाफ लीटर पानी के हिसाब से मैंने आपको दी है। आप जितनी भी मात्रा में बनाना चाहते हैं उस हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं मसाले। फ्रेंड्स, वीडियो को देखने के बाद अपने घर में गोलगप्पे का खट्टा मीठा पानी ज़रूर बनाकर देखिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं इस तरह की ईजी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए। Thank you.